प्रभावी ढंग से जनता के बीच में जाना चाहिए और मैं विभागों को भी कह रहा हूं मैंने पहले भी काया अब भी भी मैं कह रहा हूं इसको गंभीरता से लीजिए अगर कोई ख़बर छपी तो हमें क्या लेना देना सिवराज सिंग चोहां जाने या मंत्री जाने आप आपके विभाग की गर्वत शबी है कि ख़बर तो आपकी ड्यूटी है या तो आप बताईए कि वो ख़बर गलत है और अगर गलत नहीं है तो रेक्षन लीजिए और नहीं तो मैं एक्षन ले लूँगा कई बार छोटी-छोटी चीजों के लिए मैं जोडता हूं कोई भी चीज अंदेखी नहीं रहनी चाहिए ख़बर पढ़ो और देखो अभी मैंने देखा बोपाल में नगर निगम में कहीं छोटी सी बात है लेकिन आई वह 500 रुपया दे ले लिए फ़लाना कर लिया धिमका कर लिया अब इस पर आप दहान नहीं दो कि कौन दहान देगा जब भी ऐसी ख़बर हो तो विभाग की बत्ती तुरंत जल जाना चलिए गड़ बाले और तुरंत पकड़ो इसके बना चीज न ठीक नहीं होती अच्छी चीज की मार्केटिंग करो ना आपकी कई चीज अच्छी कर रहे हैं लेकिन हम स्थित्प्रग जैसे हो जाते हैं हमे जिले में अच्छे काम हो रहे हैं आपकी ड्यूटी है नवाचार कर रहे हैं जनता में आया आपकी ड्यूटी है अभी पुलिस के मित्रों ने बहुत अच्छा किया कि उन्हें कारवाईयां भी क्यों और सोसल मीडिया पर डाल रहे हैं अब आप नहीं कि डालोगे तो कौन सोचल मीडिया और मीडिया पर पूरी ताकस के साथ खटन करो जो चीज हम कर रहे हैं वो धंग से प्रिचारित होना चाहिए लोगों के दिल दिमाग में बैठना चाहिए यह कि जनसंपत की जबाब दारी नहीं है आप सब की जबाब दारी है और मुखमंत्री अगर कोई ट्व कि फेस्बुक पर आए इंस्ट्राग्राम में आए यह इन से दूर रहने का यूग अब चला गया है यह नहीं हो सकता कि हम हमें क्या करना है है हम को ही करना है इसलिसमें बहुत अवेर रहे हैं सोचल मीडिया का बहुत अ